जो लोग मुझे इस मूवी रिव्यू के बाद गाली देने वाले हैं उनको मैं एक बात बोलना चाहता हूँ। जब मैंने ये मूवी देखनी स्टार्ट की थी तो मैंने बहुत ज़्यादा सीरियस हो गया, मतलब सीरियसली मैं बहुत ज़्यादा सीरियस हो गया था इस मूवी को देखने से पहले। मैं चाहता था इसको, इसका कॉन्सेप्ट समझना, पर क्या करूँ यार, मेरे पास उतनी समझ नहीं है, मतलब मेरा दिमाग कह सकते हो कि इतना विकसित नहीं है। मैं खुद बोल रहा हूँ कि मैं इतने महान कॉन्सेप्ट को मैं समझ नहीं पाया। और जब ये आधी मूवी खत्म हो गई थी तब मुझे उबासी आ रही थी। नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाला हूँ Chippa Movie के बारे में, जिसे Netflix पर रिलीज किया गया है। एक और डम यार्ड में, इसे एक और कचरा कह सकते हो तुम लोग। इसे डायरेक्ट और राइट एक ही इंसान ने किया, सफदर रहमान ने। चलो अब इसकी महान कहानी की बात करते हैं। एक लड़का है Chippa. अब इसका नाम Chippa क्यों है, क्या है, मुझे नहीं पता यार। ये footpath पर रहता है। इसकी माँ बचपन में ही मर गई थी और इसका बाप इसको छोड़ के चला गया था। जब ये दस साल का होता है तो कोई बूढ़ा इंसान इसको किसी बैग में से चिट्ठी निकाल के देता है। अब वो उस बूढ़े इंसान के पास बैग कहाँ से आता है, कौन इसको देता है, इन सब चीज़ों का राज इस मूवी के ख़त्म होने के बाद भी तुमको नहीं मिलता। और जब वो खत देता है तो ये उस खत पे Urdu में लिखा होता है कि अपने दसवें जन्मदिन पर इस खत को खोलना है। तो Chippa का वो जो दसवां जन्मदिन उसी दिन होता है जब इसको खत मिलता है। अब बात ये होती है कि Chippa को Urdu पढ़नी नहीं आती, तो वो अपनी footpath जहाँ पर रहता है उसको छोड़ के वो कोलकाता शहर में ही रह रहा होता है। तो कोलकाता शहर में निकल जाता है किसी ऐसे इंसान को ढूंढने में जो Urdu पढ़कर उसका मतलब, उस जो खत में लिखा हुआ है उसका मतलब उसे वो बता सके। जब वो निकलता है तो उस रात में उसकी एक पूरी जर्नी, यानी एक रात की इसको मूवी दिखाया गया है, उस रात में उसकी जो जर्नी दिखाई गई है कि वो डिफरेंट डिफरेंट टाइप के लोगों से मिलता है, कि कोई वहाँ पर कोई मजदूर है, कोई टैक्सी चलाने वाला हो गया, कोई शराबी है, तो इन सब से वो मिलता है। उसको अपनी इस जर्नी में कुत्ता भी मिलता है जिसका नाम वो पीपा रखता है। Chippa अपने कुत्ते का नाम पीपा रखता है। बच्चे में बहुत ज़्यादा हिम्मत है कि वो सुनसान राहों में, अंधेरी रातों में अकेला निकल पड़ता है। अरे ये गाना नहीं है किसी और के लिए शायद टीटू। खैर मुझे ये चीज़ पसंद आई। एट लास्ट ऐसे ऐसे कोई इंसान मिलता है जिसे ये खत पढ़ना आता है और उसका मतलब वो बताता है। खैर वो इस Chippa को नहीं बताता, वो ऑडियंस से बात करता हुआ दिखता है कि वो ऑडियंस को बता रहा है उस खत में क्या लिखा था। तो तुम जानना चाहोगे ऐसी क्या चीज़ उसके अंदर छुपी हुई थी यार, क्या था उस खत में कि पूरी मूवी उस खत के ऊपर बना दी। तो उस खत में लिखा था कि उसके पिता को कोई औरत मिली थी जब उसे वो छोड़कर गया था और उसने उससे शादी कर ली। Chippa बहुत बहादुर है, उसे किसी की ज़रूरत नहीं है। साला इस लाइन के लिए पूरी मूवी बनाने की क्या जरूरत थी, और कोई काम नहीं है, क्यों लोगों का दिमाग और उनका टाइम खराब करने पे तुले हुए हो। अब मैं सोच रहा हूँ यार एक्टिंग की बात करूं या ना करूं, क्योंकि मुझे लग रहा है कि जो इस मूवी को पसंद करते हैं वो बहुत ज़्यादा ऑफेंड हो जाएंगे। खैर छोड़ो, एक्टिंग की बात मुझे करनी भी नहीं है। जब मैंने I am D B पर इसकी रेटिंग चेक की तो सिर्फ और सिर्फ अट्ठावन लोगों ने इसे देखा हुआ। अट्ठावन लोगों ने इसे रेटिंग कर रखी थी, जिसे 7.3 आउट ऑफ 10 दे रखा था इसको। तो मुझे लगा कि यार ये वही लोग हैं, इसके कास्ट एंड क्रू वाले मेंबर ही हैं कि भाई वही इनको जबरदस्ती की भी रेटिंग दी गई होगी कि यार रेटिंग दो, और वाकई में ये डिजर्व भी नहीं करती कि कोई लोग इसको देखे भी। अब वो लोग दूर रहे ना कि भाई ये कहो कि यार एक बाप और बेटे की इसमें कहानी दिखाई गई। देखो यार ना तो इसमें बाप और बेटे का कोई ऐसा कोई सीन आया कि भाई हाँ बहुत ज़्यादा उनके अंदर प्यार था, घनिष्ठता थी, ऐसा कुछ नहीं दिखाया गया है यार। वो पूरी एक बकवास सी जर्नी चलती है, वो एक छोटा लड़का किसी से मिलता रहता है, वो अपनी बकवास बातें बताते रहते हैं, ये सुनता रहता है, ये अपनी बकवास, छोटे बच्चे करते ही क्या है, बकवास ही तो करते हैं। मेरी तरफ से इस मूवी को मैं देना चाहूँगा one out of ten star. मैं वन क्यों दे रहा हूँ ये मुझे भी नहीं पता यार। और जाते जाते Netflix इंडिया को एक बात बोलना चाहूँगा, अरे टीटू बैकग्राउंड में साउंड लगा। लाखों लोगों ने लिया है तेरा सब्सक्रिप्शन, लाखों लोगों ने लिया है तेरा सब्सक्रिप्शन, मत कर इनको इतना टॉर्चर वरना यही जनता बोलेगी चल यहाँ से चलता बन। यार बदकिस्मती से किसी ने ये मूवी देख ली है तो, और जिसको ये मूवी पसंद भी आ गई है तो यार नीचे गाली गुली लिखने के लिए भैया कमेंट बॉक्स ओपन ही है, लिख देना, डिसलाइक कर देना, बट रियलिटी में अपना दिमाग ओपन करके मूवी को समझने की कोशिश करना, इस मूवी में था ही क्या जो तुम नीचे गाली लिखने के लिए तैयार बैठे हो। खैर बाकी जिनको ये मूवी पसंद नहीं आई या फिर जिन्होंने गलती से देख ली वो अपना दुख जाहिर कर सकते हैं कमेंट बॉक्स में। बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।